हे गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं हूं एकता और स्वागत करती हूं आपके अपने चैनल Khana on Demand में। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बहुत ही easy and quick recipe suji ka halwa. इसको बनाना बहुत ही आसान है और अगर आपका कुछ मीठा खाने का मन है और घर में कुछ भी अवेलेबल नहीं है तो इंस्टेंट विद इन फाइव मिनट में आप suji ka halwa बनाकर खा सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले मैंने कढ़ाई में वन टीस्पून घी लिया है। घी ले लेंगे और इसको मेल्ट हो जाने देंगे। घी के मेल्ट होने पर मैंने जो ड्राई फ्रूट्स में डालने के लिए लिए हैं उनको मैं रोस्ट कर लूँगी इस मेल्टेड घी में। इस आपको जो suji ka halwa बनाएंगे, सूजी फ्राई करने के लिए आप घी तो डालेंगे ही, तो इसमें सबसे पहला स्टेप ये कीजिए कि इसमें जो ड्राई फ्रूट्स लिए उनको फ्राई करके निकाल लीजिए। इससे क्या होता है, आपका जो हलवा होता है उसका टेस्ट बहुत ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है। और फिर उसी कढ़ाई में मैंने ये सूजी डाल लिया है। ये हाफ बाउल सूजी था और उसी कढ़ाई में मैंने इसको डाल के मैं इसको रोस्ट कर लूँगी। इसे चलाते हुए इसको बस फ्राई करना है। ये सूजी हो गई है, गोल्डन ब्राउन हो गई है। बस ऐसे ही चलाते रहना है। बहुत ही Instant recipe है, सभी लोग बना लेते हैं suji ka halwa. और जो भी मैंने ये ड्राई फ्रूट्स पहले फ्राई किए थे वो मैंने अभी डाल दिए इसमें। इसको थोड़ा सा चला लेंगे और अब इस पॉइंट पे हम जो पानी डालेंगे। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो इसकी जगह पे दूध भी डाल सकते हैं। और ये हाफ बाउल से थोड़ा कम चीनी है वो मैंने डाल दी है और इसको अभी चला लेंगे। बहुत ही quick recipe है। इसको आप विद इन टू मिनट्स में भी बना सकते हैं अगर आप सूजी को फ्राई करके रख लेते हैं तो। जब भी आपका मन करे तुरंत फ्राइड सूजी को डालिए और इंस्टेंट आपका स्वीट तैयार है। ये बस हो गया है। ऐसे ही चलाते हुए इसको अच्छे से चलाना है, नहीं तो नीचे से जलने लग जाएगा।
और ये ऑलमोस्ट बन चुका है हलवा। हलवा हमारा पूरी तरीके से पक गया है। एंड लीजिए, ये गर्मा गर्म suji ka halwa तैयार है। I hope आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो please like and subscribe my channel and thanks For Watching my video and thank you.